दोस्तों वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आज के interview question है आपके लिए, जो मोस्टली आपको साइट पे भी काम आएगा, किसी इंटरव्यू में बैठोगे तो आपसे पूछा जा सकता है ये कि जो डी शटरिंग की जाती है, स्ट्रिपिंग टाइम जो होता है किसी भी शटरिंग का, कॉलम का, बीम का, स्लैब का, स्टेयर केस का, कैंटिलीवर बीम का, किसी का भी, आपने काफ़ी वीडियोस देखी होंगी इस पे, लेकिन आज आपको मैं पूरा प्रैक्टिकली रिलेट करवाऊंगा, क्योंकि स्टेयर और कैंटिलीवर बीम का काफ़ी चीज़ें देखनी पड़ती हैं, या बीम है या स्लैब, तो वही चीज़ आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। तो कंप्लीट वीडियो देखो, वीडियो थोड़ी डिले हो गई है, लेकिन आपके लिए interview question जो थाउजेंड वीडियोस की सीरीज़ है वो कंप्लीट में लाऊंगा। अभी वीडियोस आ चुकी हैं, पचास से साठ वीडियोस आ चुकी हैं, जिनमें हज़ार दो हज़ार interview question है। आप देखो। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो।
तो सबसे पहले एक चीज कहूंगा कि यही टॉपिक आपको हमारी website civil site visit dot com पे मिल जाएंगे, जॉब्स मिल जाएंगी, काफ़ी चीज़ें, बुक्स मिल जाएंगी, सब चीज़ें आपको हमारी वेबसाइट पे भी मिल जाएंगी। तो स्टार्ट करता हूँ डी शटरिंग टाइम और स्ट्रिपिंग टाइम। सबसे पहले क्या करूंगा मैं आपको बताता हूँ कि हमारा जो स्ट्रेंथ रहती है, कोई भी स्लैब है या बीम है, कितने दिन में कितनी स्ट्रेंथ ले लेता है वो आपको पता होना चाहिए पहले। देखो, अगर आपने कॉलम कास्ट किया या स्लैब कास्ट की या कुछ भी कास्ट किया, जो कंक्रीट होगा वो एक दिन में 18% अपनी स्ट्रेंथ गेन कर लेता है। मतलब 100 में से 18% उसमें स्ट्रेंथ आ गई होती है एक दिन में। तीन दिन में उसकी 40% स्ट्रेंथ हो जाती है, सात दिन में उसकी पैंसठ परसेंट स्ट्रेंथ हो जाती है, और 14 दिन में 90% और 28 दिन में 99% उसकी स्ट्रेंथ दिखने शुरू हो जाती है। ये कंडीशन पे डिपेंड करता है, लेकिन लमसम इसके इर्द गिर्द ही आपकी स्ट्रेंथ मिलना स्टार्ट हो जाएगी जैसे आप कंक्रीटिंग हो जाएगा। ठीक है, तो अभी देखो हमारी जो डी शटरिंग होती है वो तीन दिन में होती है, सात दिन में होती है, चौदह दिन में या इक्कीस दिन में। ठीक है, तो इधर से हमें थोड़ा आइडिया हो गया कि तीन दिन में चालीस परसेंट, जब उसकी चालीस परसेंट स्ट्रेंथ रहती है उसके बाद डी शटरिंग स्टार्ट हो जाती है, लेकिन उसमें भी कुछ कंडीशन रहती है, वो आगे मैं बताता हूँ। ये हो गया आपको क्लियर। अभी आते हैं हम डी शटरिंग पे। तो सबसे पहले क्या कहूंगा मैं, जो हमारे बीम्स होते हैं, बीम हो गया, वॉल्स हो गई, शेयर वॉल हो गई, कॉलम हो गया, तो उसका deshuttering time क्या रहता है, सतारह से चौबीस घंटे के अंदर आप, मतलब उसके बाद आप उसकी शटरिंग खोल सकते हो। आपने कॉलम कास्ट किया, जैसे ही सत्रह घंटे होंगे, तो जैसे ही सतारह घंटे होंगे उसके बाद आप उसकी डी शटरिंग कर दोगे तो वो चलेगा। लेकिन जो मैं चीजें आपको बता रहा हूँ, ये आईएस भी यही कहता है, IS four five six मैं इसमें कुछ प्रैक्टिकल ऐड किया है, अपना प्रैक्टिकल जो हम करते हैं साइट पे। और ये जो चीजें हैं ये ओपीसी ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट के लिए है, टेम्परेचर बराबर है, मतलब अच्छा टेम्परेचर में, ठंडी नहीं है, समर का सीजन है और क्यूरिंग इसी प्रॉपर वे से हुई है, तो ये टाइम फॉलो करना है, ठीक है। तो बीम की साइड वॉल्स कॉलम हो गया हमारा सतारह से चौबीस घंटे। फिर आते हैं स्लैब सोफिट्स। स्लैब सोफिट्स क्या हो गया, मतलब शट वो बोलो आप, प्लाई बोलो, फट्टा यूज किया है जहां प्लेट्स यूज की हैं, तो उसको तीन दिन बाद आप निकाल सकते हो। लेकिन उसके अंदर क्या है, नीचे क्या प्रोवाइड करना है आपको, प्रॉप्स, बल्ली प्रोवाइड कर रहे हो, टेका प्रोवाइड कर रहे हो, जैक प्रोवाइड कर रहे हो, जो भी है। जैसे ही उसकी सॉफिट प्लाई प्लाई निकालोगे तो तीन दिन बाद उसको फिर आपको क्या करना है, नीचे बल्ली या वो प्रोवाइड कर देनी है। बीम की सॉफिट प्रोवाइड निकालोगे सात दिन बाद आप निकाल सकते हो मतलब, लेकिन ये कुछ कंडीशन डिपेंड है, वो आगे लिखी हुई है, मैं बताता हूं। लेकिन पहले देखो, स्लैब की सॉफिट निकाल देनी है तीन दिन बाद मिनिमम, और बीम की कितनी, सात दिन बाद। लेकिन उसके नीचे क्या करना है आपको, सपोर्ट प्रोवाइड कर देनी है। जैसे लगा लो एग्जाम्पल है, ये स्लैब है, नीचे आपको शटरिंग प्रोवाइड की है, नीचे प्रॉप्स लगाई हुई है। एग्जाम्पल के साथ बताता हूं, पहले ये देख लो फिर मैं इसको करता हूं क्लियर। देखो स्लैब की बात हो रही थी पहले, पहले स्लैब की बात करते हैं, इससे लिंक है ये दोनों चीजें। तीन दिन बाद शटरिंग निकाल देनी है, लेकिन उसकी जो आपने वो होगा जो आपने नीचे प्रॉप्स प्रोवाइड की हैं, अगर आपका स्पैन है 4.5 मीटर से छोटा, ठीक है, 4.5 मीटर से छोटा है तो सात दिन बाद आप नीचे से बल्ली या टेका निकाल सकते हो। अगर स्पैन आपका है बड़ा 4.5 मीटर से तो 14 दिन, मतलब ये एग्जांपल लो, अगर ये है 6 मीटर लंबी हमारी स्लैब है तो क्या है, तीन दिन बाद आप उसकी वो निकाल सकते हो, मिनिमम बोल रहा हूं ये मैं, जो आईएस कोड कहते हैं, मिनिमम ये निकाल के नीचे आपको प्रॉप्स प्रोवाइड कर देनी है, टेका या बल्ली जो भी आपने यूज कर रहे हो। अगर छह मीटर है अभी, अगर लिखा है स्पैनिंग ओवर 4.5 मीटर, तो अगर छह मीटर है तो आपको 14 दिन बाद नीचे से सपोर्ट निकालनी है, बाकी वैसे ही रहने देना है। अगर ये होता तीन मीटर तो आपको सात दिन के बाद नीचे से प्रॉप्स निकालनी है, बाकी तीन दिन बाद आप नीचे से निकाल सकते हो। अभी आती है बीम की बात। बीम में क्या है, सॉफिट उसके निकाल देने हैं, मतलब नीचे से जो बॉटम होता है बीम बॉटम, वो सात दिन बाद आप निकाल सकते हो। लेकिन क्या है उसका जो आपने नीचे देखो, मैंने क्या कहा, जैसे ही स्लैब में सॉफिट निकाले नीचे बल्ली प्रोवाइड कर देनी है, बीम में से बीम बॉटम निकाला नीचे बल्ली प्रोवाइड कर देनी है। और वो बल्ली निकालने का टाइम क्या रहता है, अगर आपका स्पैन है छह मीटर तो आप चौदह दिन बाद नीचे से बल्ली निकाल लो। लेकिन अगर स्पैन छह मीटर से ज्यादा है तो आपको नीचे से बॉटम से जो सपोर्ट मारी होगी, आपने शटरिंग तो निकाल दी होगी, मतलब बीम बॉटम होगा या प्लेट होगी वो निकाल दी होगी सात दिन बाद, लेकिन उसका जो सपोर्ट होगी वो 21 दिन बाद निकालनी है आपको, ये ध्यान देना है। ये बहुत बड़ी चीज है। आर्चीज रहती हैं जो मतलब उनकी भी जो सपोर्ट रहती है वो आपको मतलब 21 दिन बाद ही निकालनी होती है। ये हो गया हमारा सिंपल। अभी आते हैं हम फुटिंग जो रहती है हमारी, फुटिंग भरते हैं हम, तो उसको आप 16 से 24 घंटे के अंदर मिनिमम 24 घंटे बाद निकाल सकते हो। ये हो गया। और स्टे आती है बात स्टेयर केस पे, तो स्टेयर केस आप पांच दिन बाद उसकी शटरिंग खोल सकते हो, प्लेट्स वगैरह जो मारी हैं वेस्ट स्लैब में वो खोल सकते हो, लेकिन आपको नीचे उसके प्रॉप्स प्रोवाइड कर देनी है चौदह दिन के लिए। और जो लैंडिंग बीम होगा उसके अंदर नीचे भी आपको प्रॉप्स प्रोवाइड कर देनी है, लेकिन आप शटरिंग पांच दिन के बाद खोल सकते हो अगर आपने ओपीसी यूज किया। अगर आपने यूज किया पीपीसी तो इसके दिन काफी बढ़ जाते हैं। बाकी भी अगर आपने इसमें भी पीपीसी सीमेंट यूज किया तो ये दिन सब बढ़ जाएंगे। तो इसीलिए कहते हैं कि अगर आप पीपीसी सीमेंट यूज कर रहे हो तो आपका शटरिंग का कॉस्ट बढ़ जाता है, ये हमेशा ध्यान देना। अभी बात करते हैं हम कैंटिलीवर बीम की। कैंटिलीवर बीम है तो उसकी साइड खोल लो आप, सत्रह से चौबीस घंटे के बाद उसकी साइड खोल लो, बीम बॉटम खोल लो सात दिन के बाद, ठीक है। लेकिन उसमें सपोर्ट जो आपको मार के रखनी है वो अट्ठाईस दिन तक मारनी मारनी है। ये मैं खुद से कह रहा हूं, ऐसे तो चौदह से इक्कीस दिन बाद निकाल दोगे चलेगा, लेकिन अट्ठाईस दिन तब तक आपका स्ट्रक्चर कंप्लीट नहीं होता, वो निन्यानवे परसेंट अपनी स्ट्रेंथ गेन नहीं कर लेता कैंटिलीवर बीम। तो मैं बोलता हूं कि आपको उसको नहीं निकालना चाहिए, ये मेरा कहना।